मुवी का स्टार्ट एक छोटी सी बच्ची कैली से होता है, जिसकी बेबी सिटर किचन में होती है, और उस बच्ची पे एक मॉन्स्टर अटैक कर देता है, टाइम गुजरता है और कैली बड़ी हो जाती है, स्कूल में सब उसे मॉन्स्टर गर्ल के नाम से टीज करते हैं, यह होती है कि उसके ज्यादा फ्रेंज नहीं होते हैं, पर कैली स्टेडी में बहुत शार्प है कि कभी कभी तो वो अपनी टीचर्स को भी हैरान कर देती है, कैली अपने क्रश विक्टर की वज़ा से हैलोवीन पार्टी में जाने के लिए रेडी हो जाती है, मगर घर आने पर में पता चलता है, कि उसकी मदर ने अपनी बॉस को प्रामिस कर दिया है कि कैली रात उसके बेटे को बेवीसिट करेगी, कोई और और आपशन नजर ना आने पर कैली अपनी मदर की बात मान जाती है, और मिसिस ज्यलमेन के घर पहुँच जाती है, जो अपनी हैलोवीन पार मॉंस्टर्स रियल मेर में आ जाते हैं मिसिस जेलमन कैली को इंस्ट्रक्शन दे के वहां से चली जाती है कैली ज कॉ सोने के लिए लिटाकर अपने दोस्से बात करनी टीवी लाउंज पर तब ही जीकब पह πर ग्राउड गीनयल डाक़ करतीता है जो जेकआब को बताता है कि उसकी imagination उतनी strong है जिसकी वज़ा से उसके nightmare के monster's जिन्दा हो जाते हैं Grand Guign invisible कहता है कि उसे ऐसे ही किसी भचे का इंतजार था जिसकी imagination बहुत strong हो अब वो जेकआब का use करके एक nightmare monster army ready करेगा और पूरे world पर rule करेगा यहां कैली को भी अचीब वाइब्स आना शुरू हो जाती है और वो जेकब के लिए परेशान रूम की तरफ पड़ती है अंदर जाने पर वो देखती है के बैट पे जेकब नहीं बलखे एक मॉनस्टर है कैली जेकब को उन मॉनस्टर से बचाने की ट्राइ करती है मगर वो तीन मॉनस्टर्स जेकब को लिए बैट के नीचे एक होल करते हुए वहां से चले जाते हैं और फिर उस होल को सील कर देते हैं के कैली उन्हें फॉलो ना कर सके कैली पुलीस को कॉल करके हेल्प मांगती है मगर हैलोवीन की वज़ा से वो इस सब को प्रैंक समझते फोन बंद कर देते हैं तब ही वहां बाइक पे एक बेबी सिटर लिज आती है जो अपने गैजट से घर को चेक करने लग जाती है और कैली को बताती है कि ये काम टोडीस का है लिस कैली को घर पे रहके बिलकुल नॉर्मल एक्ट करने का कहती है और मिसिस जल्मन को कुछ भी बताने से मना करती है खुद वो जीकब को ढूनने के लिए जाने लगती है तब ही कैली उसे रोक लेती है ये कहते हुए कि वो भी उसके साथ जाना चाती है Kelly की calculations अच्छी होने की वज़ा से Liz उसे साथ ले जाने को तयार हो जाती है दोनों एक play area में पहुँचके 2Ds के लिए एक trap रेडी करते हैं जिसके बाद Liz जिस बेबी को babysit कर रही होती है उसे trap के तौर पे वहां रख देती है तौरीज बेबी को smell करते वहां पहुच जाते हैं मगर Kelly डर के सब खराब कर देती है जिसका फाइदा उठा के तौरीज लिस के बेबी को पकर लेते हैं मगर लिस एक तौरीज को hostage बना लेती है एक लंबी fight के बाद वो उसे पकड़ के बैग में डाल देती है और बेबी को भी बचा लेती है Scenes जेकब पे shift होते हैं जिसे टोडीज ग्रान गीनियों के पास ले जाते हैं ग्रान गीनियों जेकब को एक कोजी से रूम में ले जाता है जहां फुल सोने वाला माहल बनाया गया था ताकि जेकब सो जाए और उसके ड्रीम्स की मदद से ग्रान गीनियों मौन्स्टर्स क्रियेट कर सके ऐसा करने के लिए उसने जेकब के सर पे एक मशीन भी लगा दी थी लिस केली को अपने साथ लिए बेबी सिटर्स की स्पेशल एजिंसी में जाती है जो मौन्स्टर्स से बच्चों को रेस्क्यू करने का काम करते हैं केली को तो यकीन ही नहीं आता है कि वो सारी लाइफ जिस बात को अपना ड्रीम समझ रही थी वो सब एक रियालिटी है बेबी सिटर्स और मौन्स्टर्स सच में एक्जिस्ट करते हैं जब कैली उन सब को बताती है कि जेकब के पास नाइटमेर्स को रियालिटी में चेंज करने की पावर्स है सब बहुत डर जाते हैं Liz के Kelly को सच बोलनेवाली Gyas देने पर Kelly वापस अपने पास में चली जाती है मूवी के वही स्टार्टिंग सीन जहां Kelly को लिने ग्रांड गीनियल आया था Kelly की वेबीसिटर ने टाइम पे वहां पहुँचके Kelly को उससे बचा लिया था इस सब का फाइदा उठा के कैली टेबल के नीचे छुब गई इस से पहले के कैली मजीद कुछ बताती उनके पास पड़ी एंसिस्टर्स की बुक ओपन हो जाती है जिसकी मदद से उन्हें पता चलता है कि ग्राउन गीनियल वापस आ चुका है कैली कहती है कि उसे यकीन है कि यही जेकब को लेके गया है यह सुनके लिस्ट के रंग हो जाते हैं और वो कहती है कि यह सब दुबारा नहीं हो सकता है कैली जब उससे सवाल करती है तो वहां मौझूद सब कैली से कहते हैं कि लिस्स से इस टॉपिक पे कोई बात मत करें कैली को पता चलता है कि ग्रांड गीनियल अकीला नहीं है बलके एक मौनस्टर माफिया है कैली बहुत डर जाती है कि किसी ने भी उसके बच्पन में उसका यकीन नहीं किया और हमेशा उसे यही बताया गया कि यह सब जूट है तब ही बाकी सब उसे बताते हैं कि उन्होंने मौनस्टर से फाइट भी की है यह सुन कैली कहती है कि अब उन्हें यह कहानी खतम करनी होगी लिस्स कहती है कि यह पॉसिबल नहीं है जिस पर उसे पता चलता है कि वो लोग एंजिलफायर को मॉन्स्टर पच की मदद से ग्राड गीनियल को हरा सकते हैं कैली अपनी क्यलकिलेशन की मदद से मॉन्स्टर पच सीक लेती है और उन्हें एंजिलफायर बनाने को कहती है उसका confidence देखते हुए Liz weapons लिए कैली के साथ जेकब को डूनने जाने का decide करती है इसके लिए वो लोग hostage बनाते हुए टोरीज पे tracker लगा देते हैं और उसे free कर देते हैं कैली और लिज उसके पीछे निकल जाते हैं जबके बागी सब वहीं रहके angel fire बनाने में लग जाते हैं टोरीज को पता चल जाता है कि लिज और कैली उसे follow कर रही हैं जिस पर वो ग्रांड गीनियल को call कर देता है ग्रांड गीनियल उसे उन दोनों को distract करने के orders दे देता है यहां जेकब अभी तक सोया ही नहीं होता है ग्रांड गीनियल की इतनी efforts के बाद भी उसे नीन नहीं आ रही थी टोरीज को trace करते ये दोनों उसी party में पहुंच जाती हैं जहां कैली ने जाना था वहां अपने crush को देख कैली nervous हो जाती है और अंदर जाने से मना कर देती है लिज उसे motivate करते अपने साथ अंदर ले जाती है जहां सब कैली को monster girl के नाम से तंग करना शुरू कर देते है मगर लिज कहती है कि उसे ये नाम तो पसंद आया है आगे बढ़ने पर कैली विक्टर से टकरा जाती है मगर इस से पहले कि उनके बीच कुछ बात होती लिस कैली को लिए वहां से चली जाती है बेस्मेंट में जाने पर ये दोनों टूरीज को trace कर रही होती है कि स्टोर रूम खुलने पर उन्हें shadow monster नजर आ जाता है लिस कैली को monster को संभालने कबोल के खुद टोरीज के पीछे निकल जाती है कैली torch की मदद से shadow monster से बची रही होती है कि तब ही वहां victor आ जाता है जिस पर कैली light वहीं रखके उसके साथ बाहर चली जाती है जहां उसे monster नजर आता है कैली उसे follow करती उपर जाती है तो उसकी torch खराब हो जाती है monsters कैली पे attack करने ही वाला होता है कि कैली फॉर्ण अपनी calculations करके सब को अपनी तरफ attract करते picture लेने को कहती है और वो नीचे sofa पे छलांग लगा देती है सब की flash on किये picture लेने पर monster वहां से भाग जाता है यहां grand genial हर तरफ की चीज ट्राइ कर चुका होता है मगर जेकब सोने का नाम ही नहीं ले रहा होता इस सब की वज़ा से अब grand genial irritate होना शुरू हो जाता है तब ही उसे एक idea आता है और वो टोडीज को जेकब पे नज़र रखने का बोल के वहां से चला जाता है scenes वापिस Liz और Kelly पे shift होते हैं जिन्हें टोडीज का एक sparkle glass मिलता है साथ ही उन्हें पता चलता है कि टोडीज ने tracker अपने अंदर से निकाल दिया है जिस पर वो दोनों मायूस हो जाती है साथ ही इन्हें अपनी team से पता चलता है कि अभी तक उन्हें जीकब की तरफ से भी कोई side नहीं आया है क्यूंकि वो सोया ही नहीं है ये सुन कैली उनसे पूछती है कि फिर ये monsters बच्चों को सुलाने के लिए क्या use करते हैं जिस पर उसे पता चलता है कि वो cat eye amulet use करते हैं ये सुनके कैली और लिस फॉरण cat lady के पास जाने के लिए निकलते हैं ताके ग्राइन गेनियल को उसका amulet ना मिल सके यहां लिस का पार्टनर पूरे वर्ल्ड के बेबी सिटर से help लेते हुई angel fire के ingredients जमा कर लेता है और उसे बनाने का process start कर देता है cat lady के एरिया में पहुँचके कैली पर reveal होता है कि ग्राइन गेनियल लिस के ब्रदर केविन को भी उठा की ले गया था जब लिस सिर्फ 6 साल की थी किसी ने भी लिस का यकीन नहीं किया और उसे ही इस सब के लिए blame किया यही बज़ा है कि लिस एक babysitter बनी इस hope के साथ कि शायद वो अपने brother को वापस मिल सके इसके बाद ये दोनो cat lady को ढूंते उसके room में जाती है जहां लिस कैली को spray देती है ताकि कैली cat lady को distract करे और लिस इस बात का फाइदा उठाके cat emulet ले ले इससे पहले कि वो दोनों इस plan को execute करती ग्रान गीनियाल वहां पहुँच जाता है कैली डर जाती है ग्रान गीनियाल के उसके पास आने पर कैली पास में जाके वो ही दिन याद करती है जहां हमें पता चलता है कि कैली की babysitter गीनियाल से हार के भिहूश हो गई थी तब कैली ने हिम्मत करके fire angel पकड़ा और गीनियाल पे भेका था जिससे वो उस दिन तो उससे बच गई थी इस बात से unaware के उसे दुबारा इसे face करना होगा गीनियाल cat lady से amulet लेके कैली को उसके हवाले करते हुए लिस को अपने साथ ले जाता है cat lady अपनी सब cats को कैली के पीछे छोड़ देती है जिन से बचते कैली भागने लग जाती है तब ही वो cats को light से distract करती है और वहाँ से भाग निकलती है कैली डिस हार्ट बैठी होती है कि उसे babysitter's की agency से call आती है उन्हें टोडीज का वो sparkle glass देखने पर पता चलता है कि ग्रैन गीनियाल जेकब को ची कॉंग light house लेकी गया है ये जानने पर कैली फॉरण वहाँ के लिए निकलती है क्यूंकि अब तो उसे जीकब के साथ साथ लिस को भी बचाना है गीनियाल फाइनली emulate यूज करते हुए जेकब को सुला ही देता है और जेकब के सोते ही device की मदद से monsters की production स्टार्ट हो जाती है गीनियाल इस सब से बहुत खुश हो जाता है दूसरी तरफ कैली light house पहुँच जाती है और हर रिस्क उठाके जेकब को बचाने के लिए तयार होती है गीनियाल मैजिक स्पेल करते हुए लिस को अपने काबू में कर लेता है एजिंसी में लिस की टीम एंजिल फायर रेडी कर लेती है और कैली light house के अंदर पहुँच जाती है जहां उसे जेकब नजर आता है वो उसकी तरफ बढ़ने ही लगती है कि गीनियाल सामने आ जाता है और टोडीज को कैली को जेल में बंद करने का भूल देता है कैली की कोई नियूस ना मिलने पर एजिंसी से लोग light house fire angel ले जाने का decide करते हैं तभी एजिंसी पे shadow monster अटैक कर देता है ये देख उन में से एक angel fire लिये वहां से भाग निकलती है जबके बचे हुए बागी दोनों shadow monster से fight में लग जाते हैं सीन्स कैली पे shift होते हैं जो टोडीज को अपने weapons यूस करते हुए हरा के जील से बहार आ जाती है मगर तभी उस पे लिस अटैक कर देती है जो कैली को पकर के जेल में बंद कर देती है कैली special weapon यूस करते हुए लिस को वापस senses में लाती है और वो दोनों reunite करते हुए जीकब को बचाने निकल जाती है दूसरी तरफ एजिंसी में लिस की टीम shadow monster को light से खाबू करते हुए magical box में खैद कर देते हैं गीनियल को अभी तक यही लगता है कि लिस उसके खाबू में है और लिस भी ऐसा ही act कर रही होती है मगर तभी गीनियल को कैली के वहां होने का पता चल जाता है लिस कैली को बचाने के लिए गीनियल पे अटैक करती है मगर गीनियल के एक वार से ही दूर जा गिरती है उतनी देर में लिस की पार्टनर भी fire angel लिए वहां पहुँच जाती है वो fire angel कैली की तरफ फिकती है मगर गीनियल हाथ बढ़ा कर वो पकर लेता है गीनियल टोरीज को बुला के monsters को release करने का बोलता है ये तीनों मिलके उसे तो रोक लेती है मगर गीनियल को हराने के लिए उसे उस fire angel की जरुरत होती है जो गीनियल के अपने हाथ में ही है ये दे तीनों प्लान करती है लिज और उसकी पार्टनर गीनियल के मुल पे स्प्रे करते हैं जिसका फाइदा उठाके कैली जम करते हुए fire angel लेती है और सीधा गीनियल के heart पे attack करती है यही है एक perfect monster punch गीनियल वही smoke में change हुए मर जाता है मगर monster अभी भी वहीं मौजूद होते है यह देख कैली और लिस जेकब को motivate करते है और वो monster से जाके कहता है कि वो उनसे नहीं डरता है जेकब कैसा करते ही monsters वहाँ से गाइब हो जाते हैं कैली जेकब को मिस्स जलमन के घर आने से पहले ही घर ले जाती है जहां दोनों इस सब को secret रखने का promise करते हैं और जेकब सो जाता है मिस्स जलमन उसे सोया दे के बहुत खुश होती है और कैली को उसकी permanent babysitter रख लेती है लास्ट सीन्स में लिस कैली से कहती है कि ये war अभी खतम नहीं हुई है गीनियल की sister इन से बदला लेने जरूर आएगी साथ ही वो बताती है कि उसने बॉस से कैली को टीम में एड करने की बात कर ली है रूम में बैठी कैली जब monsters पे book पर रही होती है तभी उसे victor की भी call आती है जो कैली को deed के लिए invite करता है और कैली accept कर लेती है यही movie end हो जाती है